ये अपने गाय के गोबर और जड़ी बूटियों से पहाड़ की बनी हुई है। इसमें आप सुगंध देखोगे तो पूरी हवन सामग्री की आती है। हमारे सल्ट का है, लखोरी मिर्च का कलर येलो होता है, रेड नहीं होता, तो पेट में दिक्कत नहीं करती। जैसे लाल मिर्च लोग अवॉइड करते हैं कि नहीं खाना चाहिए। हमारे जो युवा हैं आठ आठ दस दस हज़ार रुपये के लिए शहरों की ओर भाग रहे हैं। यहाँ पे आपको स्वरोजगार खड़ा करना होगा। तो हमने अपना एक एक छोटा सा मुहिम ये स्टार्ट करी। जैसे उत्तरकाशी से भी हमें लेना पड़ता है, पौड़ी से भी हमें लेना पड़ता है, रुद्रप्रयाग से भी हमें लेना पड़ता है। तो ये हमने प्रोडक्ट अलग अलग जगहों से कलेक्ट करके फिर उनकी पैकेजिंग करके और उसको मार्केटिंग हम उतार रहे हैं। एक कंपनी की तरह काम नहीं करना चाहते हैं कि कंपनी की तो फिर कंपनी ही कमाती है पूरा। महिलाओं का जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उनको जोड़ के उनसे बोला कि आप अचार बनाएं और भी प्रोडक्ट बनाएं, बढ़िया बनाएं, पापड़ बनाएं, हम आपको मार्केटिंग देंगे। दिल्ली एनसीआर में बहुत बड़ी मार्केट है और उसको हम कवर भी कर रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं RaiShumari, आपके साथ मैं हूं भुवन शर्मा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, RaiShumari पर हम उत्तराखंड में किस तरीके से स्वरोजगार के जरिए लोग आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहे हैं। इससे एक तो उनकी तरक्की होती है, उनके आसपास रहने वाले लोगों की तरक्की होती है, उनके गांव की तरक्की होती है। दूसरा जो है वो पलायन पर एक बड़ी चोट होती है। और इस सीरीज को हम आगे बढ़ा रहे हैं और इस सिलसिले में उत्तराखंड के अल्मोड़ा के सल्ट के झिमार में हम इस वक्त मौजूद हैं और मेरे साथ जो सज्जन मौजूद हैं इनका नाम है संजय सत्यवली। इनके पास हम क्यों आए हैं और जिस तरह का आपको बैकग्राउंड नजर आ रहा होगा उससे आप काफ़ी कुछ अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे। मेरे पीछे तमाम ये प्राकृतिक उत्पाद हैं उत्तराखंड के, जो कि उत्तराखंड का गौरव भी है, उत्तराखंड की पहचान भी है। और उसको जिस तरीके से मार्केट में उतारा है संजय भाई ने, वो अपने आप में काबिल तारीफ है। इनकी चर्चा जो है वो दिल्ली से लेकर मेट्रो सिटीज़ से लेकर के उत्तराखंड की जगह जगह पर है। समूचा उत्तराखंड ये घूम चुके हैं, अलग अलग जगहों के कौन कौन से ऐसे उत्पाद हैं जिनको प्रमोट किया जाना है, इस बाबत ये काम कर रहे हैं। कैसे इन्होंने इसकी शुरुआत की है, क्योंकि ये अपने आप में प्रेरणा है, प्रेरणा उन लोगों के लिए जो करना तो बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन उनको समझ में नहीं आता शुरुआत कहाँ से करें, किसके पास जाएं, किससे हेल्प लें, किससे मदद मांगें। तो संजय भाई से आज रूबरू हो रहे हैं और उनसे खुलकर सारी बातें करेंगे। बहुत स्वागत है संजय भाई आपका।
नमस्कार जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप हमारे क्षेत्र ग्राम झिमार सल्ट अल्मोड़ा में पधारे, इसके लिए मैं आपका हार्दिक आभार व्यक्त करता हूँ। अभी हम आप ने जिस तरह से कहा कि स्वरोजगार से हम आत्मनिर्भर निर्भरता की ओर बढ़ रहे हैं और इस समय आप देखेंगे कि शहरों से पहाड़ों की ओर काफ़ी युवाओं का आना हुआ है और जो काफ़ी लंबे टाइम से पहाड़ बिल्कुल निर्जीव हो चुके थे, वो दोबारा से जो है अपने उसमें आने लगे हैं। तो अभी जो हम इस समय कार्य कर रहे हैं, ये हमने लगभग, वैसे तो मैं पिछले चार पाँच सालों से लगातार यहाँ पे पहाड़ में काम कर रहा हूँ। हमने एक छोटा सा गौ सदन भी बनाया है, उसमें हमारी पूरी प्राकृतिक जैविक खेती होती है और टोटल अपनी पहाड़ की ही बदरी गाय और उन पर हम काम कर रहे हैं। और उसके साथ साथ फिर हमने सोचा कि कैसे और स्वरोजगार को आगे बढ़ाया जाए, तो हमने 17 जनवरी 2022 को हिलांस एग्रोटेक लिमिटेड की स्थापना यहाँ पे झिमार में करी और उसी दिन हमने कुछ प्रोडक्ट अपने यहाँ पे लॉन्च करे।
ये हाल में आपने शुरू किया है।
जी जी, ये अभी हमने हाल ही में शुरू करा है। इसकी प्लानिंग तो चल रही थी काफ़ी टाइम से, पर अभी हमने जो है इसको ज़मीन पे जो है अब उतारा है।
संजय भाई, मैं भी उत्तराखंड के अलग अलग जगहों पे जाता हूँ, मुझे ऐसे कई युवा मिलते हैं जो अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं। उनको है कि मैं जब से कोविड आया तब से और ज़्यादा ये लहर हमने देखी लोगों में कि हम अपने गांव जाएं, अपने एरिया में जाएं और वहाँ से शुरू करें। तो आपने ये हिम्मत कैसे बांधी? क्योंकि सोच तो कोई भी सकता है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना, क्रियान्वित करना बहुत मुश्किल है। और मैं देख रहा हूँ, जैसे आपने कहा हिलांश, आपने एक लिमिटेड कंपनी बनाई है और इन प्रोडक्ट्स को कैसे मार्केट में आप ले जा रहे हैं, कहाँ इनका प्रोडक्शन हो रहा है, ये तमाम सवाल हमारे दर्शकों के जहन में होंगे, थोड़ा इस पर रोशनी।
जी, पहले तो यह है कि उत्तराखंड से मेरा जुड़ाव शुरू से रहा है, क्योंकि बचपन से हम यहीं पाँचवीं तक तो मेरी पढ़ाई यहीं अपने झिमार में ही हुई है, उसके बाद दिल्ली जाना हुआ तो वहाँ रहे। परंतु हमारा हमारे दादाजी बूबू जी के साथ गाँव में रहना और आना जाना लगा रहता था। अधिकतर खेतों की हमको जानकारी है, खेतों से जुड़े हुए हैं, सब चीज़ों से जुड़े हुए हैं, तो एक पहाड़ की तरफ लगाव बना रहा। तो इसी संदर्भ में हमने सोचा देखो आना जाना तो लगा रहता है, एक टूरिस्ट की तरह आना और जाना वो अलग चीज़ हो जाती है। और देखा कि आज हमारे जो युवा हैं आठ आठ दस दस हज़ार रुपये के लिए शहरों की ओर भाग रहे हैं। तो ये जो दुखद प्लान है, इसको हमने कहा कि किस तरह से चोट पहुंचाई जाए और कैसे रोका जाए। रोकने का अर्थ यही है कि यहाँ पे आपको स्वरोजगार खड़ा करना होगा। तो हमने अपना एक एक छोटा सा मुहिम ये स्टार्ट करी और इसमें हमें एक सहयोग है, हमारी पूरी टीम इस पर काम कर रही है इस समय। और जो माल की हमने वो करी है व्यवस्था यहाँ पे, लोकल के प्रोडक्ट हमने बनाए, जैसे कि हम यहीं पे कुछ अपने अलग अलग क्षेत्र से, ज़रूरी नहीं कि सल्ट क्षेत्र में हर चीज़ हो, अलग अलग जैसे उत्तरकाशी से भी हमें लेना पड़ता है, पौड़ी से भी हमें लेना पड़ता है, रुद्रप्रयाग से भी हमें लेना पड़ता है। तो ये हमने प्रोडक्ट अलग अलग जगहों से कलेक्ट करके फिर उनकी पैकेजिंग करके और उसको मार्केटिंग हम उतार रहे हैं। अभी हमारा सल्ट क्षेत्र में लगभग लगभग ढाई सौ दुकानों पे हमारा लोकल में माल सप्लाई हो रहा है और दिल्ली एनसीआर में भी अपने छोटे छोटे स्टोर वहाँ पे हमने ओपन करे हैं। अभी बुराड़ी में हाल में हमने एक स्टोर ओपन करा है।
तो जैसे ये मैंने आपसे सवाल किया था कि जो युवा है यहाँ का, जिसको यहाँ पर रोज़गार चाहिए, तो कितने लोगों को आप जोड़ पाएँ अपने साथ लोकल लेवल पर, जो जिससे आप कह सके कि हाँ मैंने पलायन को रोकने में कुछ हद तक काम किया?
लोकल में युवाओं को जोड़ने की जो बात है, अभी हमारे पास जैसे गौशाला है, गौशाला में हमारे पास तीन लोग हैं, परमानेंट काम करते हैं और उनको मंथली सैलरी के हिसाब से काम करते हैं। यहाँ पर एक युवा अपना अभी आया, आपके सामने आया था सूरज, वो अपने साथ जुड़ा हुआ है, वो परमानेंट यहाँ पे है। और उसके साथ साथ हम क्या करते हैं कि जैसे हम धूप बना रहे हैं तो पाती हो गया, समया हो गया, वो लोगों से कलेक्ट करके इकट्ठा करवा के वो किलो के हिसाब से हम उसको परचेज करते हैं। और साथ में पैकेजिंग में हम, हमें लेबर कॉस्ट देनी पड़ती है तो वो हम आसपास के लोगों को ही बुला करके पैकेजिंग का काम करते हैं। तो इस तरह से मतलब आप देखोगे तो 10-12 लोग हमारे साथ जुड़ के इस टाइम पे काम कर रहे हैं और बाकी अन्य क्षेत्र में सप्लायर में भी लोग काम कर रहे हैं तो उनको भी रोज़गार मिला है। इस तरह से युवाओं को हमने जोड़ा है।
इस पर और आगे बात करेंगे, थोड़ा प्रोडक्ट्स पे आप आते हैं। ये जो पीछे हमने देख रहे हैं तमाम उत्पाद आपने यहाँ पे बनाए हैं, इनके बारे में आप क्या बताना चाहते हैं हमारे दर्शकों को, कुछ जो आपकी यहाँ की खासियत?
खासियत एक तो हमने जो स्टार्टिंग करी, सबसे पहले मैं आपको गाय से लेके चलता हूँ। तो हमने गाय वहाँ पे अपने हमने धूप बत्ती बनानी शुरू करी यहाँ पे। तो ये आप देखोगे स्टिक है, ये अपने गाय के गोबर और जड़ी बूटियों से पहाड़ की बनी हुई है। इसमें आप सुगंध देखोगे तो पूरी हवन सामग्री की आती है। घर में जलाओगे तो लोगों को इतना एक तो फ्रेगनेंस एकदम लगती नहीं है और ऐसा लगता है कि हवन कराओ घर में। तो इससे हमने शुरुआत करी। उसके बाद हम इसको हमने एक छोटी पैकेजिंग में भी हम लेके आए और ये बड़े वाले जार में भी हम लेके आए हैं। तो इस तरह से इसको लेके आए हम। उसके साथ साथ फिर हमने इसके साथ एक ये गीली वाली धूप भी जोड़ी। ये इसमें गुलाब है, मोगरा है, चंदन है, ये तीन फ्रेगनेंस के साथ हम ये लेके आए क्योंकि हमने देखा यहाँ पर लोकल मार्केटिंग में धूप धूप का बहुत बड़ा काम है, एक बहुत अच्छा कारोबार है। तो इस टाइम पे ढाई सौ तीन सौ दुकानों पर हमारा सप्लाई का माल जा रहा है। उसके साथ साथ हमने ये आप देखोगे तो ये राजमा है, ये टिहरी की है। तो इस इस राजमा की खासियत ये है कि एक तो जैसे और राजमा गलने में दिक्कत करती है, जैविक है पूरी और बहुत आसानी से गल भी जाती है और गैस्ट्रिक की भी दिक्कत नहीं करती लोगों को, तो ईजीली आदमी को हेल्थफुल ये रखता है। उसके साथ फिर ये बेस्ट हमारे सल्ट का है, लखोरी मिर्च। आपने भी देखी होगी कि लखोरी मिर्च यहाँ पहाड़ में बहुत होती है, तो उसको मार्केटिंग कैसे दी जाए, क्या करा जाए, तो हमने इस पर भी काम किया है। इसका कलर येलो होता है, रेड नहीं होता, परंतु ये आपको जब खाएगा आदमी तो पेट में दिक्कत नहीं करती। जैसे लाल मिर्च लोग अवॉइड करते हैं कि नहीं खाना चाहिए, उसमें इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं आती है। ये हो गया। उसके साथ साथ हमने ये कुछ अचार बनवाए। अचार हमने खुद नहीं बनाए, ये हमने इसलिए खुद नहीं बनाए क्योंकि सारे काम हम ही करेंगे तो हम रोज़गार कैसे खड़ा कर पाएंगे। हम एक कंपनी की तरह काम नहीं करना चाहते हैं कि कंपनी के तो फिर कंपनी ही कमाती है पूरा। तो हमने ये स्वरोजगार में एक महिलाओं का जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उनको जोड़ के उनसे बोला कि आप अचार बनाएं और भी प्रोडक्ट बनाएं, बढ़िया बनाएं, पापड़ बनाएं, हम आपको मार्केटिंग देंगे। मतलब हिलांस कंपनी का एक काम ये भी है कि अगर कोई भी स्वरोजगार कर रहा है पहाड़ के अंतर्गत, मार्केटिंग की दिक्कत आती है, बहुत बड़ा एरिया है और मार्केटिंग आपको पता है उसमें दिक्कत आती है, तो उसको हम खुद साथ में मिल के हिलांस उसको मार्केट देगा। तो ये हमने एक काम करा है। ये है रेड राइस, ये रेड राइस है, लाल चावल कभी हमारे यहाँ भी बहुत हुआ करते थे, परंतु आज के टाइम पर तो आपको पता ही सल्ट में बहुत कम खेती रह गई है। तो ये हमारा पुरोला उत्तरकाशी बेल्ट पड़ती है, वहाँ से हम लेते हैं, तो इसका भी अच्छा हमारे पास आ, हमारे यहाँ पे मतलब ये काफल बुरांस जो रिसोर्ट है उसमें भी हमारा माल जा रहा है, तो वहाँ पे बुरांस का इसका स्क्वैश जा रहा है, लोकल में भी जा रहा है। हाँ, उसके साथ साथ ये है बुरांस वाला स्क्वैश, ये हमने कलेक्ट करवा के और फिर अभी बनवाया है। साथ में ये माल्टा का है, ये माल्टा है और ये माल्टा भी अपने यहीं से लोकल का ही है प्रोडक्ट। तो इसका भी हमारा ये मान के चलो अभी हमने लगभग लगभग 500 लीटर से ऊपर माल इसका सेल करा है। हाँ, तो ये चीज़ें हमने सारी मार्केटिंग में लेके आए हैं और ये नेचुरल चीज़ें हैं। कोल्ड ड्रिंक से तो अच्छा है कि हम अपने बच्चों को ये चीज़ें खिलाएं और पहाड़ की पहाड़ के प्रोडक्ट अपने घर में जाएंगे तो युवाओं को और हमारे जो आने वाली पीढ़ी है उनको भी पता चलेगा कि ये चीज़ें हमारे पहाड़ की हैं।
तो संजय जी, ऐसा जैसे आ, हम देखते हैं कि अक्सर एक कोल्ड स्टोरेज की दिक्कत होती है, इन इनको लेकर के आप कैसे डील कर रहे हैं?
कोल्ड स्टोरेज की अभी हमारे को देखो, हमारे जो प्रोडक्ट हैं कोल्ड स्टोरेज वाले कोई भी ऐसे हैं नहीं, क्योंकि हमारे तो टोटल एक मान के चलो कि आप सूखे वाले जो कहते हैं वो सारे प्रोडक्ट हैं। और जूस का जैसे है इसमें तो अपना अपना माल इकट्ठा करके हम एक बार स्टोर कर लेते हैं, तो या उतना ज़्यादा अभी प्रोडक्शन नहीं है, पर जब बड़े स्केल पर जाएंगे तो फिर कोल्ड स्टोरेज की हाँ तब छोड़
आपको लगता है चुनौती तो रही कोल्ड स्टोरेज की उत्तराखंड?
हाँ, कोल्ड स्टोरेज की चुनौती तो है उत्तराखंड के अंतर्गत, परंतु फिर भी देखें उसको कैसे हम डील कर पाएंगे और आगे कुछ हो सकता है सरकार से भी कुछ उसमें हेल्प मिले कोल्ड स्टोरेज में। बाकी और चीज़ों में तो हम नहीं कहते, हम तो खुद ही अपना स्वरोजगार पे अपना खुद ही फोकस करते हैं और अपना ही जो फंडिंग है हमने सब अपनी खुद की करी हुई है। हाँ बिल्कुल, सारा इंडिपेंडेंट है।
मतलब इंडिपेंडेंटली आप ये काम कर रहे हैं। अच्छा, एक ट्रांसपोर्टेशन भी एक चुनौती आप मानते हैं उत्तराखंड में? जैसे अगर आपने कहा कि आप दिल्ली तक ले जाते हैं माल या और बाहर ले जाते हैं शहरों में, तो आपको लगता है कि ये मार्केट करने के लिए भी आपको एक ट्रांसपोर्टेशन में
ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत पहाड़ में है। कारण क्या है कि पहाड़ में एक तो किराया और ऑयल तेल का जो है उसका खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और अगर लोकल ट्रेन होती तो हमारे को माल भेजने में आसानी होती। तो हम यहाँ से रामनगर भेजने में भी हमको तीन हज़ार रुपये खर्च करने पड़ते हैं एक बार, फिर वहाँ से हमारा ट्रांसपोर्ट से दिल्ली माल जाता है। तो उसमें है ट्रांसपोर्ट में चुनौती तो है। हम तो ये लोकल एरिया में हम अपनी गाड़ी खुद की जो है गाड़ी से ही सप्लाई करते हैं, तो लड़के साथ में रखे हुए हैं, तो इस तरह से काम चलता है। बाकी ट्रांसपोर्टेशन में है दिक्कत, पर धीरे धीरे देखो जैसे जैसे काम कर रहे हैं तो आगे हेल्प मिलेगी। नहीं, ये आपका ये है कि हम ये समझते हैं कि पहाड़ से जो नीचे चले जाता है और उनको जब हमारे पहाड़ के प्रोडक्ट वहाँ जाते हैं ना तो बहुत खुशी होती है। ये हमने देखा है कि हमने जो स्टोर खोला बुराड़ी में भी, तो उस पर भी हमारा अच्छा माल की खपत हुई और लोगों ने लिया हम और पसंद करा। पसंद तो करेंगे क्योंकि पहाड़ की चीज़ें, पहाड़ की यादें आती हैं, भाई बुरांस का जूस कहाँ मिल रहा है आज के टाइम पे, माल्टा कहाँ से मिल रहा है, भाई किन्नू मिल जाएगा, संतरा मिल जाएगा या कोल्ड ड्रिंक मिल जाएंगी। तो वहाँ पे हमारे पे मार्केट तो बहुत बड़ी है, दिल्ली एनसीआर में बहुत बड़ी मार्केट है और उसको हम कवर भी कर रहे हैं। और मैं तो युवाओं को अभी मैंने पोस्ट भी शेयर किया था कि हमें हमारे साथ युवा जुड़े और हम पूरे पहाड़ के अंतर्गत हम चाहते हैं कि पहाड़ में, पूरे पहाड़ में हमारी पहाड़ के प्रोडक्टों की सप्लाई हो। आज आप देखते होंगे हमारे क्षेत्र में रामनगर से माल आता है और जगह से हल्द्वानी से जाता है, वहाँ से देहरादून से ऊपर जाता है। तो क्यों ना हमारे ही पहाड़ में इतने प्रोडक्ट हैं, हम यहीं बनाएं और यहीं पहाड़ के ऊपर सप्लाई करें। बहुत अच्छा अच्छा कारोबार है। अगर आज हम आपके चैनल के माध्यम से भी कहना चाहते हैं कि पूरे उत्तराखंड में अगर हमारे साथ कहीं से भी युवा जुड़ना चाहता है, हम उनको डिस्ट्रीब्यूटरशिप भी दे रहे हैं और मार्जिन भी दे रहे हैं और अपना काम वो खुद का खड़ा करें। और उनको साथ में ये कि कमीशन बेसिस पे भी काम किया जा सकता है। तो सारा चीज़ें हमने एक बना के रखी हुई हैं, बस यूथ का जुड़ने वाली कहानी की कैसे वो हमारे साथ जुड़ सकता है। हम तो ये कहते हैं कि आठ दस हज़ार की नौकरी के लिए वहाँ धक्के मत खाओ, आपको यहीं कमा के यहीं मिल जाएंगे।
अच्छा, हिलांश के उत्पाद अगर कोई दिल्ली में लेना चाहता है तो कहाँ जाए, कहाँ कहाँ संपर्क करे?
हिलांस के उत्पाद हमारे इस टाइम पे वैसे मेन बेसिकली जो हमारा मेन काउंटर है वो बुराड़ी में है इस टाइम पे। बुराड़ी में आपको भी पता बुराड़ी में बहुत पहाड़ का आदमी है और दिल्ली एनसीआर में तो है ही है। तो बुराड़ी से हम पूरी ऑल ओवर दिल्ली एनसीआर हर जगह माल भेज सकते हैं, कहीं से भी वो हमारे पास अगर ऑनलाइन भी ऑर्डर आता है। अभी हमने वैसे ऑनलाइन वेबसाइट क्रिएट नहीं करी है, उस पर भी काम चल रहा है। अभी हम फ़ोन नंबर पे ही अपना दे रहे हैं, तो उसी से हमारे पास ऑर्डर आ रहा है, तो हम जहाँ भी है हम कोरियर द्वारा माल पहुँचा देते हैं। हाँ,
बहुत शुक्रिया संजय भाई और बहुत शुभकामनाएं आपको हमारी तरफ।
बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे सल्ट झिमार क्षेत्र में आए, इसके लिए बहुत बहुत हार्दिक आभार।
तो सुना आपने संजय सत्यवली भाई को, और यहाँ हम जब आए हैं तो यही एक आ, आ, मकसद लेकर के आए थे कि इनसे जब हम बात करेंगे तो कुछ अंदर की बातें, कुछ इनकी चुनौतियाँ जो उन्होंने फेस की वो आपके सामने रख सके, और एक मिसाल के तौर पर, आ, एक प्रेरणा के स्रोत के तौर पर ये हमारे सामने है। हमारे अपनों के बीच से एक ऐसा आदमी उठा जो जिसने एक रास्ता दिखाया लोगों को और तमाम उत्पादों की फेहरिस्त खड़ी कर दी। और ये फेहरिस्त अभी और लंबी होगी, चूँकि अभी हाल के जनवरी महीने में कार्यक्रम शुरू किया है, ये और धीरे धीरे स्केल लेगा तो बहुत बड़े लेवल पर उत्तराखंड, समूचे उत्तराखंड में फैलेगा और उसके अलावा दिल्ली और मेट्रो सिटीज़ में भी जाएगा। और हमारी ये शुभकामनाएं भी हैं। इस वीडियो के बारे में, इस हिलांश के बारे में, इनसे उत्पादों के बारे में क्या आप कहना चाहते हैं, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। इन उत्पादों के लिए आपको बता दिया कहाँ संपर्क करना अगर आप दिल्ली में रहते हैं, और सोशल मीडिया पर इनका लगातार इनकी गतिविधियां बनी हुई हैं, आप वहाँ भी संपर्क कर सकते हैं। इस वीडियो को आपने पसंद किया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर आए तो अभी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।